आइए जानते हैं क्या है प्राइवेट आर्मी। 23 जून को एक न्यूज आता है कि यूक्रेन में लड़ रहे रसिया के सैनिकों ने रसिया के खिलाफ ही विद्रोह कर दिया है। दरअसल यह विद्रोह रसिया के एक्चुअल आर्मी में नहीं, बल्कि रसिया के प्राइवेट, रसिया को सपोर्ट करने वाले प्राइवेट आर्मी में ने किया था, जिसका नाम wagner group है। समय रहते बेलारूस के राष्ट्रपति ने इस विद्रोह को, इस विद्रोह की मध्यस्थता करके इसको शांत करवा दिया या समाप्त कर दिया। wagner group जो रसिया की एक प्राइवेट आर्मी है, जो रसिया के लिए मिलिट्री सर्विस प्रोवाइड करता है। चलिए जानते हैं प्राइवेट आर्मी होता क्या है। प्राइवेट आर्मी जिसको कि निजी सेना भी बोला जा सकता है। दुनिया में कई ऐसे देश हैं जिनके पास सरकारी सेना होने के साथ-साथ इनकी अपनी खुद की प्राइवेट सेना है। निजी सेना को ऑफिशियली या अनऑफिशियली रिकॉग्निशन मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता है। ज़्यादातर मामलों में यह देखा गया है कि निजी सेना किसी कंट्री की जो निजी सेना होती है, जो प्राइवेट सेना होती है, उसको ऑफिशियली मान्यता नहीं दी जाती है। एक बैक सपोर्ट के रूप में इनका इस्तेमाल किया जाता है। रूस ने कभी भी wagner group को रसिया की आर्मी मानने से इनकार किया है और बट ये अनऑफिशियली रसिया के लिए दुनिया के विभिन्न विभिन्न देशों पर अपनी सुरक्षाएं देते रहे हैं। wagner group के जैसी दुनिया के लगभग 10 देशों के पास, कुल मिलाकर 10 देशों के पास अपनी प्राइवेट आर्मी है, जिसमें अमेरिका, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया आदि मुख्य देश हैं जिनके पास अपनी खुद की प्राइवेट आर्मी है। और ये सेनाएं दुनिया भर के देशों को, दुनिया भर के देशों को अपनी सेवाएं देते रहते हैं। और सेवाएं देने का मकसद क्या हो सकता है? ये सेवा देने के मकसद यही हो सकता है कि इसके बदले में कुछ मिले उनको। ये इसके बदले में उस दूसरी कंट्री से या दूसरे देशों की आर्मी से मोटी फीस वसूल करते हैं। जब कहीं युद्ध चल रहा होता है तो ये निजी सैन्य कंपनियां उस देश की सरकार या सेना की ओर से युद्ध में लड़कर अच्छी खासी कमाई करते हैं। इससे एक दूसरा फायदा यह भी होता है कि इससे उस कंट्री के ऊपर कोई वार क्राइम का आरोप नहीं लगता है।